Everyone, welcome to the channel और hope so you all are doing guys well. और आज के इस वीडियो में बेसिकली सॉर्टिंग का एक क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। ये पर्टिकुलर क्वेश्चन आपको सिस्को में पूछा गया है, ओके। और इस क्वेश्चन में मेन ट्विस्ट ये है कि आप इस पर्टिकुलर जो एरे दिया हुआ है इसको सॉर्ट करना है आपको, बट सॉर्ट आपको ओ ऑफ एन स्क्वायर में नहीं करना था। तो बेसिकली सॉर्ट आपको क्या करना था, सॉर्ट किसमें करना था, एन प्लस के टाइम में आपको सॉर्ट करना है। तो इसके लिए कौन सा एल्गोरिदम यूज़ करते हैं वो हम लोग सबसे पहले देखेंगे, बिकॉज कि ओ ऑफ एन स्क्वायर में हम लोग जो कॉलेज में पढ़े थे सिलेक्शन सॉर्ट वगैरह हो गया, उसको तो यूज़ करके दो लूप चला के कोई भी इजीली सॉर्ट कर सकता था। बिकॉज सिस्को का इंटरव्यू था, दैट्स वाई आपको इसका time complexity I mean N plus K में सॉल्व करना था। तो इस चीज़ को हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो चीज़ें हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो में। सो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखना, बिकॉज कि अगर बीच में स्किप करोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। और तो गाइस सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं इस वीडियो में, हम लोग रिवाइज़ करने वाले हैं जो जो भी हम लोग सिलेक्शन सॉर्ट वगैरह पढ़े थे अपना कॉलेज में सेमेस्टर के टाइम में, वो सारे सॉर्ट्स को और उसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को हम लोग सबसे पहले रिवीजन करेंगे। एंड देन फिर इसका देखेंगे कि हम लोग किस पर्टिकुलर सॉर्टिंग एल्गोरिदम का यूज़ करके you know इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर बात की जाए सबसे पहले कंपैरिजन सॉर्ट में आ जाता है आपका बबल सॉर्ट, जो कि इसका वर्स्ट केस में O of N square time लेता है। इंसर्शन सॉर्ट का भी अगर आप देखोगे तो आप रिवाइज कर लो एक बार, ओ ऑफ एन स्क्वायर लगता है वर्स्ट केस में। सिलेक्शन सॉर्ट में भी इसका time complexity O of N square. Merge sort में एन लॉग एन में होता है, तो आप एन लॉग एन में भी सॉल्व कर सकते हो। क्विक सॉर्ट में वर्स्ट केस में आपका ओ ऑफ एन स्क्वायर लगता है टाइम। हीप सॉर्ट में भी आपका एन एन लॉग एन में आपका सॉल्व हो जाता है। इसके अलावा दो और सॉर्ट है जो कि आपने बुक में सेमेस्टर में नहीं पढ़ा होगा, सेल सॉर्ट और टीम सॉर्ट। ओके, की जाए तो टीम सॉर्ट का, तो basically team sort nothing libraries use करते हैं। जैसे अगर आप जावा में बात कर, कर किया जाए तो जावा में हम लोग एरेज डॉट सॉर्ट यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे एन लॉग एन टाइम लगता है। उसको आप गाइज देख सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे सॉर्टिंग एल्गोरिदम है, जैसे कि non comparison based sorting algorithm की बात की जाए तो counting sort. So basically इस वीडियो में हम लोग काउंटिंग सॉर्ट ही देखने वाले हैं, इसका लॉजिक भी देखेंगे और कोड भी करेंगे। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इसका जो काउंटिंग सॉर्ट है, इसका जो वर्स्ट केस का टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है O of N plus K time, where K is the range of the number. So basically counting sort का uh, हम लोग इस यूज़ तभी करते हैं जब पर्टिकुलर जो एरे का साइज़ होना और उसमें जो एलिमेंट होना वो लिमिटेड हो। ऐसा नहीं ये एल्गोरिदम हम लोग उस पर्टिकुलर डेटा पे नहीं लगा सकते कि मिलियंस ऑफ डेटा अगर है तो वहाँ पे हम लोग इसका यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। रेडिक्स सॉर्ट सॉर्ट आपका आप लोग पढ़े होंगे सेमेस्टर में, तो वहाँ पे भी O of N dot K time में हम लोग you know सॉल्व कर सकते हैं, सॉर्ट कर सकते हैं पर्टिकुलर एरे को, where K is the number of digit. Okay, इसके अलावा आपका वो बकेट सॉर्ट हो जाता है जिसमें जो कि वो भी वर्स्ट केस में O of N square time लगता है। तो ए एन प्लस के में इसके लिए हमें काउंटिंग सॉर्ट यूज़ करना पड़ेगा। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो काउंटिंग सॉर्ट। तो काउंटिंग सॉर्ट कैसे हम लोग करते हैं यूज़, ठीक है, उस चीज़ को अभी हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। काउंटिंग सॉर्ट को यूज़ करने के लिए यहाँ पे हमें यूज़ करना पड़ेगा मैप। तो इसका, इसके पीछे लॉजिक क्या है वो समझते हैं। देखो एरे दिया हुआ है, ठीक है, इस एरे को सॉर्ट करना है। तो अगर आप इसको सॉर्ट करोगे तो एरे क्या हो जाएगा, minus one two three and three and then five and nine. तो इस चीज़ को कैसे सॉर्ट कर सकते हैं? तो सबसे पहले हमें इस इसको सॉर्ट करने से पहले क्या करना पड़ेगा, यस जो भी एलिमेंट हमें दिया हुआ है उसको एक मैप में स्टोर करेंगे। तो अगर इसका मैप बनाते हैं तो सबसे पहले एक मैप बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे माइनस वन आ जाएगा, माइनस वन कितने टाइम्स अपेयर हुआ है, वन टाइम। तो इसको उसके जो जितने भी फ्रिक्वेंसी होंगे उसको लिख देंगे, ठीक है। थ्री, अगर थ्री देखेंगे तो थ्री सॉरी हाँ थ्री टू टाइम्स, उसके बाद फिर नाइन आपका आ जाता है वन टाइम्स, और टू आपका हो जाता है वन टाइम, और पर्टिकुलर हमारा मैप बन गया। तो अभी हम लोग क्या करेंगे ना, मैप का यूज़ करके एक पर्टिकुलर रेंज बनाएंगे, ठीक है। अब इस पर्टिकुलर एरे से फाइंड करेंगे हम लोग मिनिमम एंड मैक्सिमम वैल्यू। तो अगर इसका मिनिमम वैल्यू फाइंड करेंगे तो क्या है हमारा माइनस वन, और इसका मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करेंगे तो मैक्स वैल्यू आपका कितना है, नाइन है। अब क्या करेंगे हम लोग, सिंपल एक लूप चलाएंगे, ठीक है। और वो लूप कहाँ से कहाँ तक चलेगा, वो लूप चलेगा मीन से लेके मैक्स तक, ठीक है, मीन से लेके मैक्स तक। यहाँ पे एक सिंपल सा लूप चलाएंगे, यहाँ पे देखो फोर लूप लिखेंगे और a int I equal to I equal to mean से स्टार्ट करेंगे और less than equal to I mean I less than equal to हम लोग चलाएंगे मैक्स तक, और आई को करेंगे प्लस प्लस इंक्रीमेंट। अभी यहाँ से क्या होगा, देखो सिंपल सा लॉजिक है। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, मिनिमम वन से स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे मैप में कि मैप में ये इसका फ्रीक्वेंसी कितने टाइम स्टोर्ड है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मैं यहाँ पे एक एरे बना लेता हूँ, ठीक है, एक एरे बना लेता हूँ और उस एरे को इसमें इंसर्ट करते जाएंगे। आप चाहे तो पर्टिकुलर उसी एरे को में चेंजेस कर सकते हैं जो आपको एरे दिया हुआ है। इधर आप नया एरे क्रिएट करके उसमें इंसर्ट कर सकते हैं डेटा को, ओके। तो अगर आप माइनस वन के देखोगे, सबसे पहले मिनिमम फाइंड किया तो मिनिमम जब आई इक्वल टू मिनिमम पे आया तो आई हमारा माइनस वन है मिनिमम, ठीक है। तो माइनस वन का फ्रीक्वेंसी कितना है, वन है। तो इसको जो भी आई में वैल्यू स्टोर होगा उसको इंडेक्स नंबर जीरो से स्टार्ट करेंगे और इंसर्ट कर देंगे। अब देखो उसके बाद आई प्लस प्लस करेंगे यहाँ पे, तो माइनस वन था तो अब ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो जीरो क्या ये मैप में है, नहीं है, तो इसको हम लोग इंसर्ट नहीं करेंगे इसमें। फिर देखेंगे वन, क्या मैप चेक करेंगे मैप में कि मैप हमारा ये आपका की हो जाता है, की हम लोग चेक करेंगे बेसिकली, ठीक है, की चेक करेंगे।
तो अगर वन है तो नहीं है तो वन को भी हम लोग क्या करेंगे, इस मैप इस एरे में इंसर्ट नहीं करेंगे। फिर चेक करेंगे टू, फिर प्लस प्लस वन करेंगे, आई मीन चेक करेंगे नाउ अब टू हो गया, तो टू हमारा वन टाइम से अपीयर है तो टू को क्या कर देंगे, इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। अब फिर से आई प्लस प्लस करेंगे, अब आई का वैल्यू कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, तो थ्री को चेक करेंगे, थ्री हमारा आ, क्या इस वैल्यू में आई मीन मैप में कंटेन करता है, तो यस कंटेन करता है, तो अभी क्या करेंगे, थ्री को इंसर्ट कर देंगे। और एक चीज़ यहाँ पे और लगाना पड़ेगा, आपको ध्यान देना पड़ेगा कि यहाँ इसके क्लोजिंग से पहले और वाइल लूप में हम लोग क्या करेंगे ना, मैप में जो उसका वैल्यू होगा ना, आई मीन लेट सपोज इसका वैल्यू कितना आया, जो भी नंबर आया आई का वैल्यू, ठीक है, इसमें नंबर में ये वैल्यू आपका आया फ्रीक्वेंसी, ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी टू है, तो जो भी फ्रीक्वेंसी आएगा ना, फ्रीक्वेंसी को जब तक ग्रेटर देन जीरो रहेगा उसको क्या करेंगे, इंसर्ट करते जाएंगे। तो अगर आप देखोगे तो इसका फ्रीक्वेंसी टू है, ठीक है, टू है, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, फिर से इसमें एक और इंसर्ट कर देंगे और यहाँ पे फिर सिंपल सा लॉजिक लिखेंगे, इसी चीज़ को मन जो भी फ्रीक्वेंसी आएगा ना, एक बार इंसर्ट करेंगे, उसके बाद फ्रीक्वेंसी को माइनस माइनस करते जाएंगे ताकि वो घट जाए, ठीक है। उसी तरीके से फिर अगर नाइन पे जाएगा, फिर देखोगे फोर, क्या फोर हमारा मैप में अवेलेबल है, अगर फोर देखोगे यहाँ पे तो नहीं है, तो फोर को हम लोग क्या करेंगे, इंसर्ट नहीं करेंगे, फोर को इंसर्ट नहीं करेंगे। फिर फाइव के लिए चेक करेंगे, फाइव हमारा मैप में है, नहीं है, तो इसको भी इंसर्ट नहीं करेंगे। क्या सिक्स हमारा इन मैप में है, तो नहीं है, तो नहीं इंसर्ट करेंगे, ठीक है। फिर सिक्स सेवन चेक करेंगे तो सेवन भी नहीं है मैप में, एट भी नहीं है तो एट को भी इंसर्ट नहीं करेंगे। इसी तरीके से अब नाइन चेक करेंगे तो नाइन मैक्स वैल्यू पे आ जाएगा, तो नाइन को हम लोग क्या करेंगे, इंसर्ट कर देंगे। और जैसे ही मैक्स वैल्यू पे आया ये फोर लूप से हमारा बाहर हो जाएगा। तो गाइज इस तरीके से हमारा अगर आप देखोगे तो फाइनल जो हमारा एरे आया निकल के वो सॉर्टेड एरे आया। अब इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी डिस्कस कर लेते हैं। तो गाइज टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में सबसे पहला अगर आप यहाँ पे देखोगे कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, जो भी हमारा एरे दिया हुआ है था उसके लिए एक लूप चला रहे हैं और एक लूप चला रहे हैं ताकि हम क्या कर सकें, उस मैप में वो सारे डेटा को पुट कर सकें, मैप डॉट पुट कर सकें और ये भी जो भी डेटा होगा उसको पुट सकें। तो उसके लिए ओ ऑफ एन टाइम हम लोग लग रहा है। उसके बाद सेकेंड लूप चला रहे हैं, सेकेंड लूप। तो सेकेंड लूप में क्या कर रहे हैं, हमारा मिनिमम वैल्यू यानी जो भी उस एरे का मिनिमम वैल्यू होगा, ठीक है, मिनिमम वैल्यू माइनस वन से लेके मैक्स तक यानी नाइन तक चल रहा है। तो ये इसका लेंथ क्या होगा, इसका लेंथ पर्टिकुलर मान लेते हैं के है, तो सिर्फ कितना टाइम लग रहा है, एन प्लस के, क्योंकि मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, दो लूप अलग अलग चला रहे हैं तो प्लस करेंगे एन प्लस के। सो गाइज इस एल्गोरिदम का यूज़ करके हम लोग काउंटिंग एल्गोरिदम का यूज़ करके you know N plus K time में सॉर्ट कर सकते हैं। तो ये बेसिक लॉजिक हो गया गाइज, ठीक है। इसी चीज़ को हम लोग जावा में कोड में कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं उस चीज़ को भी देखेंगे, ठीक है।
तो वो मैं कोड लिख रखा हूँ सिंपल सा। आप यहाँ पे देखोगे मेन फंक्शन में मैं बेसिकली एक इंटीजर नम्स नाम का एरे बना रखा हूँ, उसमें डेटा पास कर रखा हूँ और उसको प्रिंट कर रखा हूँ, ठीक है। अभी आप देखोगे तो मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपल सॉर्ट एरे नाम का फंक्शन लिख रखा हूँ, उसमें एक मैप क्रिएट किया हूँ। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मैप के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, उसकी फ्रिक्वेंसी को इस पर फोर ईच लूप रन कर रहा हूँ, उसकी फ्रिक्वेंसी को स्टोर कर रहा हूँ सिंपल सी। अब इसको मैं प्रिंट करके भी आपको दिखा देता हूँ तो बेटर रहेगा, ये सॉर्ट कर लेते हैं, तो मैप को प्रिंट कर देते हैं। ओके, उसके बाद बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, स्ट्रीम एपीआई का यूज़ करके बेसिकली आप मैं फाइंड कर रहा हूँ क्या, इसके minimum value and maximum value, जो भी जो भी हमारे एरिया में मिनिमम वैल्यू है और मैक्स वैल्यू है उसको मैं फाइंड कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप देखो, उसके बाद मैं सिंपली क्या कर रहा हूँ, मैं इसी पर्टिकुलर एरिया में ये चेंजेस कर दे रहा हूँ, कोई नया से नया एरिया मैं क्रिएट नहीं कर रहा हूँ। तो उसके लिए मुझे एक लोकल वेरिएबल चाहिए जो कि इंट को आई को जीरो से मैं इनिशियलाइज कर रहा हूँ। यहाँ पे सेकेंड लूप आप देखोगे तो यहाँ पे मैं फोर लूप चला रहा हूँ जो कि हमारा int num equal to minimum से स्टार्ट हो रहा है और कहाँ तक रन हो रहा है, मैक्स तक। उसके बाद सबसे पहले हमारा जो कोड होता है उसको हम लोग सबसे पहले चेक करेंगे कि क्या हमारा वो जो कंटेंट्स की है, जो भी हमारा की है मिनिमम वैल्यू, वो हमारा अवेलेबल है मैप में कि नहीं। अगर मैप में अवेलेबल है तभी क्या करेंगे हम लोग, क्या कर रहे हैं, सिंपली एक इंट टेम्प नाम का, सॉरी टेम्प नाम का वेरिएबल क्रिएट कर दिया हूँ, ठीक है। उसमें मैं क्या कर रहा हूँ, उस की के जो वैल्यू होगा ना, आई I mean mean, इस की का जो वैल्यू, आई मीन क्या, अगर ये की हमारा थ्री है, थ्री है तो उसके वैल्यू को मैं स्टोर कर रहा हूँ टेम्प नाम के वेरिएबल में, टेम्प नाम का वेरिएबल में। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे टेम्प नाम के वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा। और अगर वो वैल्यू दो जीरो से बड़ा है, ठीक है, आई मीन फ्रीक्वेंसी अगर जीरो से बड़ा है तो क्या कर रहा हूँ, उसको सिंपली इंसर्ट कर दे रहा हूँ इस पर्टिकुलर नम्स में और आई को प्लस वन से इंक्रीमेंट कर दे रहा हूँ। और फिर अगर फ्रीक्वेंसी दो है, तीन है, अगर रिपीटेड है तो उसको मैं सिंपली क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी टेम्प नाम का फ्रीक्वेंसी को लास्ट में मैं वन से इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट कर दे रहा हूँ, ताकि जब नेक्स्ट टाइम इस लूप पे आए वाई लूप में तो वो वन से इंक्रीमेंट हो जाए, क्योंकि एक बार जब इंसर्ट हो जाएगा, लेट सपोज यहाँ पे टू था, ठीक है, थ्री हमारा टू टाइम्स था, तो जब एक बार इंसर्ट हो जाए ना तो ये वैल्यू घट के फिर वन हो जाए। तो इस तरीके से हमारा सिंपल सा बेसिक सा लॉजिक है, ठीक है। और फाइनली लास्ट में मैं नम्स को रिटर्न कर दे रहा हूँ। ये बेसिकली सिस्को में पूछा गया था और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अभी इसको हम लोग रन करके देखते हैं, ठीक है, क्या हमारा सही आउटपुट आ रहा है कि नहीं आ रहा। एरे तो गाइस यहाँ पे देखोगे तो मैं मैप को प्रिंट किया हूँ, तो देखो मैप में क्या कर रहा है, फ्रीक्वेंसी को स्टोर कर रखा है, ठीक है। उसके बाद ये सिंपल हमारा ये जो भी आउटपुट एक्सपेक्टेड आउटपुट होना चाहिए वो आ रहा है और ये सॉर्टेड वे में आ रहा है। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को O of N plus K time complexity में हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो होप सो गाइस इस वीडियो और इस एक्सप्लेनेशन आपको, ये एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आया होगा।
चैनल पे इंटरव्यू से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे और अपकमिंग डेज में बहुत सारे वीडियोज़ आने भी वाले हैं। तो अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपना फीडबैक ज़रूर देना कि एक्सप्लेनेशन कैसा है या क्वेश्चन जो भी मैं कवर कर रहा हूँ क्वेश्चंस कैसे हैं, ठीक है। तो होप सो ये वीडियो अच्छा लगा हो और तब तक के लिए guys keep learning, take care, bye bye, have a nice day.